Good evening to all of you. आप सभी लोगों का स्वागत है the scholars के यूट्यूब चैनल पर। आज की क्लास में हम लोग सबसे पहले Percentage का बेसिक मेथड पढ़ेंगे कि Percentage क्या है और कैसे शुरू होता है। फिर वन बाय वन ये क्लास कंटिन्यू ही रहेगी। इसमें पूरा चैप्टर मैं आपको लाइव ही पढ़ाऊंगा। इसके अलावा जो आप लोगों को रिकॉर्डेड वीडियो दिए जा रहे हैं वो रिकॉर्डेड वीडियो लगातार कल से आपको कंटिन्यू क्लास में मिलेंगे, आपके बैच ग्रुपों पर मिलेंगे। अभी क्या है कि अचानक से काम बहुत ज़्यादा होने की वजह से थोड़ा सा प्रेशर आया, लेकिन उस प्रेशर को हम लोगों ने डील किया है। तो आप निश्चिंत रहें, सारा काम हो रहा है, आप लोगों के वीडियोस बन रहे हैं। तो कल से आप लोगों को सारे, अ, संबंधित वीडियोस आप लोगों के जो बैचेज हैं बैच ग्रुप में मिलने शुरू हो जाएंगे। तो आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का पहला कॉन्सेप्ट Percentage. तो बहुत सारे लोग हैं, लाइव हैं, सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। शांतनु दत्त वर्मा, सुनील यादव गुड इवनिंग, कुसनूपुर सरकार, अंजलि, माला गुप्ता, सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद जी। क्या करें, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि Percentage है क्या, कैसे Percentage को हम लोग सॉल्व करते हैं। सबसे पहली बात है कि जब कभी भी Percentage लिखा हो तो ये Percentage का सिंबल होता है। तो Percentage का मतलब होता है कि तुलना करना। तो अगर कहीं भी किसी क्वेश्चन में प्रतिशत जैसा कुछ भी लिखा है तो Percentage का हमेशा मतलब होगा कि कंपेयर करो, तुलना करो। तो अगर कभी भी तुलना होगी तो तुलना होने के लिए हमेशा दो लोगों का होना जरूरी है। मान लो दो व्यक्ति हैं ए और दूसरा व्यक्ति है बी, ठीक। तो ऐसा हो सकता है कि बी को कंपेयर किया जाए ए से। तो अगर बी को कंपेयर किया जाए तो जिसको कंपेयर किया जाएगा उसे फ्रैक्शन में ऊपर लिखेंगे बी, और जिससे कंपेयर किया जाए उसे फ्रैक्शन में नीचे लिखेंगे ए। तो ये कंपैरिजन का फ्रैक्शन है, तुलना करने का जो ये तरीका है ये तरीका कहलाता है फ्रैक्शन। और अगर किसी भी फ्रैक्शन में 100 से इंटू कर दें तो वो बन जाता है परसेंट। तो दो चीजें हैं हमारे पास कंपैरिजन करने के लिए, दो तरीके हैं। या तो हम फ्रैक्शन में तुलना कर सकते हैं, भिन्न में तुलना कर सकते हैं, और या फिर हम Percentage में तुलना कर सकते हैं। अगर कहीं लिखा है थ्री अपान फोर, तो थ्री अपान फोर का मतलब है कि थ्री को कंपेयर किया गया है और किससे, फोर से। तो तीन को चार से कंपेयर किया गया है, तो ये भी तुलना करने का फ्रैक्शन है, कंपैरिजन का ये एक फ्रैक्शन है। अगर इस फ्रैक्शन को परसेंट में बदलना हो तो इंटू हम लोग क्या कर देते हैं, हंड्रेड।
हंड्रेड से इंटू कर दें तो परसेंट बन जाएगा। चार से सौ को काटो तो कितना आया, पच्चीस आया। पच्चीस का तीन में गुणा करें तो इसको कहेंगे कितना हो गया, सेवेंटी फाइव परसेंट हो गया। ठीक, ऐसे कोई भी फ्रैक्शन है, जैसे फ्रैक्शन में लिखा है टू बाई फाइव, तो फ्रैक्शन भी तुलना है, लेकिन ये फ्रैक्शन है, अभी ये परसेंट नहीं है। तो दो की तुलना की गई है और किससे की गई है, पांच से की गई है, तो ये कंपैरिजन का फ्रैक्शन है। और अगर इस फ्रैक्शन में इंटू हंड्रेड कर दें तो ये परसेंट बन जाएगा। तो हम सबसे पहले ये समझें कि फ्रैक्शन और परसेंट दोनों में डिफरेंस क्या है। तो देखिए, मैंने आपको बताया कि फ्रैक्शन का मतलब है तुलना करना और percentage का मतलब भी है तुलना करना। दोनों का एक ही मतलब है कि कंपेयर करो। तो फिर दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस ये है कि अगर कभी लिखा है थ्री अपान फाइव, तो थ्री अपान फाइव कंपेरिजन है, तीन की तुलना है किससे है, पांच से। तो अगर किसी से भी तुलना हो तो उसको हम लोग कहते हैं फ्रैक्शन। चाहे पांच से तुलना हो, चाहे छह से तुलना हो, चाहे आठ से तुलना हो, चाहे पंद्रह से तुलना हो, किसी से भी कंपैरिजन हो रहा हो तो उसको हम लोग फ्रैक्शन कहते हैं। लेकिन अगर हंड्रेड से कंपैरिजन हो तो उसको हम लोग percentage कहते हैं। तो तुलना तो है, लेकिन अगर तुलना सौ से हो तो उसे कहेंगे प्रतिशत, सौ के अलावा किसी और से तुलना हुई तो उसे कहेंगे फ्रैक्शन। जैसे तीन बटे पांच एक फ्रैक्शन है, तुलना तो है लेकिन फ्रैक्शन है। और अगर, अगर तीन बटे पांच में इंटू हंड्रेड कर दें तो इसका मतलब है कि अब तुलना सौ से हो गई, और जैसे सौ से तुलना हो गई उसको परसेंट कहते हैं। ठीक, तो हम यहां से काट देंगे तो पांच से काटेंगे बीस, बीस का तीन में गुणा करें तो कितना हो गया, साठ परसेंट हो गया। यानी परसेंट और फ्रैक्शन दोनों एक ही तरीके को क्वेश्चन को सॉल्व करने के मेथड है। फ्रैक्शन में भी हम तुलना करेंगे और प्रतिशत में भी हम तुलना करेंगे। तो फ्रैक्शन और परसेंट में एक संबंध है, एक रिलेशन है। तो पहले हम देखें कि फ्रैक्शन और परसेंट में क्या रिलेशन है। तो देखिए, फ्रैक्शन और परसेंट में ये संबंध है कि अगर हंड्रेड परसेंट कहीं लिखा है तो इसको फ्रैक्शन में वन कहा जाता है। अगर कहीं लिखा है पच्चीस परसेंट, सॉरी, अगर लिखा है पचास परसेंट तो इसको फ्रैक्शन में हम लोग कहते हैं वन बाई टू। अगर फ्रैक्शन में परसेंट में लिखा है thirty three one by three percent तो इसको फ्रैक्शन में वन बाई थ्री। फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट को कहते हैं one by four, twenty percent को कहते हैं वन बाई फाइव। इसके बाद sixteen two by three percent इसको कहते हैं वन बाई सिक्स। इसके बाद आता है fourteen two by seven percent, इसको कहते हैं वन बाई सेवन।
तो एक तरफ हमारी Percentage की वैल्यू है और दूसरी तरफ उनकी फ्रैक्शनल वैल्यू है। अब देखिए चौदह दो बटे सात परसेंट के बाद आता है साढ़े बारह परसेंट। साढ़े बारह परसेंट को फ्रैक्शन में बोलते हैं one by eight, eleven one by nine percent को फ्रैक्शन में बोलते हैं one by nine, ten percent को बोलते हैं one by ten, nine one by eleven percent को बोलते हैं वन बाई इलेवन और eight one by three percent को बोलते हैं वन बाई ट्वेल्व। ये परसेंट और फ्रैक्शन में संबंध है। ये सारा डाटा आपको लर्न करना है, यानी ये Percentage का सीरियल आर्डर भी आपको याद करना है कि किस परसेंट के नीचे कौन है और किस परसेंट के ऊपर कौन है। इसके साथ साथ आपको हर परसेंट की फ्रैक्शनल वैल्यू को भी याद करना है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो Percentage की इसी टेबल पर सॉल्व होते हैं। अब जरा और देखते हैं, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है, मैं पीडीएफ भी साथ में आपको भेजूंगा। अब इसमें देखते हैं नेक्स्ट बात क्या है कि अगर आपसे मैं कहता हूं कि ढाई सौ का दस परसेंट निकालना है, तो अगर किसी का भी परसेंट निकालना है तो ध्यान रखना, अगर आप ढाई सौ का दस परसेंट निकाल रहे हैं तो जिसका आप परसेंट निकाल रहे हैं इसी को कहते हैं रेस्पेक्टिव वैल्यू। अगर फ्रैक्शन में कहीं लिखा है तीन बटे चार, तो इसका मतलब तीन की तुलना चार से हुई, तो जिससे तुलना होती है इसको हम लोग कहते हैं रेस्पेक्टिव वैल्यू। कौन सी वैल्यू? Respective value. तो अगर तीन बटे चार है तो इसमें तीन की तुलना है किससे है? चार से है, तो चार जिससे तुलना है उसी को बोलते हैं रेस्पेक्टिव वैल्यू। और अगर भाषा प्रतिशत की चल रही है तो Percentage की भाषा में जो रेस्पेक्टिव वैल्यू है हमेशा इसी को सौ मानते हैं, और किसी भी वैल्यू को कभी भी हम लोग परसेंट में सौ नहीं लेंगे, हमेशा रेस्पेक्टिविटी को ही सौ लेंगे। रेस्पेक्टिव वैल्यू मतलब कौन? जिससे हमारी तुलना हो रही हो, यानी फ्रैक्शन में जो नीचे लिखा होता है वही रेस्पेक्टिव है, उसी को सौ लेंगे, उसी से तुलना है। अब यहां जैसे ढाई सौ का दस परसेंट निकाल रहे हैं तो जिसका परसेंट निकालते हैं उसको भी रेस्पेक्टिव बोलते हैं। तो ये दस परसेंट किसका निकाल रहे हो? ढाई सौ का, तो इसकी रेस्पेक्टिव वैल्यू कितनी है? ढाई सौ। अब अगर किसी का भी दस परसेंट निकालना हो तो बस एक अंक बाद पॉइंट लगा दो, तो जीरो है तो एक अंक बाद पॉइंट लगा देंगे, तो ढाई सौ का दस परसेंट कितना हो गया? पच्चीस हो गया। अगर मैं कहता हूं कि दो सौ सत्रह का दस परसेंट निकालना है तो अगर 217 का 10% निकालना है तो किसी का 10% निकालना हो बस एक अंक बाद पॉइंट लगा दो, तो ये हो जाएगा 21.7, ये इसके 10% की वैल्यू हो गई। अब देखते हैं अगर 217 का 1% निकालना हो तो अगर किसी का 1% निकालना हो तो दो अंक बाद पॉइंट लगा दो, तो 217 है, ये हो जाएगा 2.17, इसका 1% हो जाएगा। जैसे मैं आपसे कहता हूं इक्यासी दशमलव पांच छह का 10% बताना, तो 10% का मतलब है कि पॉइंट एक अंक पीछे खिसकेगा, तो यहां पर पॉइंट दो अंक के बाद है तो पॉइंट एक अंक पीछे खिसकेगा तो हो जाएगा 8.156, ये इसका 10% होगा। अब अगली चीज देखते हैं, अगर हमें निकालना है, ठीक है, 500 का 5%, तो देखिए 5%, 10% का मतलब तो एक अंक के बाद पॉइंट, ठीक है, और 5% का मतलब होता है कि पहले आधा करो फिर एक अंक बाद पॉइंट लगा दो। तो 500 का 5% करना है तो 500 का आधा कर लीजिए 250, और फिर एक अंक के बाद पॉइंट लगा दो, तो कितना हो गया 25। अगर 10% है तब भी एक अंक पर पॉइंट, 5% है तब भी एक अंक पर पॉइंट, लेकिन दशमलव एक अंक खिसकेगा। जैसे मैं आपसे कहूं कि 24 का 5% बताना, तो आप क्या करेंगे, किसी का भी 5% बताना हो तो आधा कर लो, तो 24 का आधा कर लें तो 12, और एक अंक बाद पॉइंट लगा लें तो कितना आया 1.2। अगर कहा जाए 64 का 5% बताना है तो भी वही तरीका, 64 का बताना है 5%, तो 64 का आधा कर लीजिए तो 32, और एक अंक बाद पॉइंट लगा दो तो हो गया 3.2। तो ये तो हो गया 10% की बात और 5% की बात और 1% की बात, ठीक। अब इनके अलावा अगर आपसे कहा जाए कि 24 का 15% बताना है, कितने परसेंट, 15, तो 15% अगर बताना है तो इसका मतलब है 10% प्लस 5%। तो जब 15% बताना हो तो 24 तो ये है, 24 का आधा कितना हुआ 12, ये हम जोड़ दो तो 24 और 12 कितना हो गया 36, तो ये आ गया 36 और वही एक अंक के बाद पॉइंट, तो हो गया 3.6। फिर से देखते हैं, अगर मैं आपसे कहता हूं, ठीक है, कि 36 का 15% बताना है ठीक है, तो 36 का 15% बताना, तो 36 का आधा कर लो, तो 36 का आधा कितना होगा 18, तो 36 में वो आधा यानी 18 और जोड़ लो, तो 36 और 18 जोड़ो कितना हुआ 54, और वही एक अंक बाद पॉइंट, तो 15% की वैल्यू क्या हो गई 5.4 हो गई। ठीक है, अगर कहा जाए 28 का 15% बताना है, ठीक है, तो 28 तो है ही है, 28 का आधा 14, 28 में 14 जोड़ो 42 और एक अंक बाद पॉइंट, तो ये हो गया 4.2। दूसरा नॉर्मल केस में जैसे मान लिया कहा जाए, ठीक है, कि 26 का 8% बताओ, नॉर्मल कॉमन तरीका, किसी का भी परसेंट निकालना हो तो ये हो जाएगा 26 का का मतलब इंटू 8 और परसेंट हटेगा तो बटे में हो जाएगा 100, तो हुआ 26 गुणे 8 बटे 100। 100 का मतलब है कि दो अंक बाद पॉइंट लगेगा, तो आप इसमें 8 से इंटू करें, आठ छंग अड़तालीस, आठ दूनी सोलह और चार बीस, और हमेशा दो अंक बाद पॉइंट, तो हो गया 2.08। अगर कोई कहे 24 का 7% तो हम क्या करेंगे, कॉमन तरीका है कि 7% है तो 7 का गुणा कर दो और दो अंक बाद पॉइंट लगा दो, ये कॉमन तरीका सब जगह लगा सकते हैं। तो सात चौक अट्ठाईस का 8 और सात दूनी चौदह और दो सोलह, ठीक है, और दो अंक बाद पॉइंट, तो ये हो गया 1.68। तो इन कॉमन तरीकों से हम लोग किसी के भी Percentage की वैल्यू को निकाल लेते हैं। ये कॉमन तरीका जरूर ख्याल में रहे, ये सारे सवालों में हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जरा हम लोग फ्रैक्शन का यूज देखते हैं कि फ्रैक्शन का क्या यूज है। जैसे कहीं लिखा हुआ है, सपोज करिए 280 का fourteen two by seven percent निकालना है, तो जो ये डिजिट है 14 सही दो बटे सात परसेंट, तो परसेंट को जब भी सॉल्व करेंगे तो हमेशा फ्रैक्शन में सॉल्व करेंगे, लिखा जरूर परसेंट में होगा लेकिन सॉल्व हमेशा किसमें करेंगे, फ्रैक्शन में करेंगे। तो फ्रैक्शन में इसको बदल लो। अगर आपको याद है चौदह दो बटे सात परसेंट की फ्रैक्शनल वैल्यू है वन बाई सेवन, का का मतलब इंटू ऑफ, ठीक है, तो 7 से काट लें बस, सात चौक अट्ठाईस कितना आ गया 40, तो आंसर कितना आ गया 40 आ गया। ये अगर परसेंट आपको फ्रैक्शन में याद है तो कैलकुलेशन में बहुत सपोर्ट करेंगे, ठीक है। जैसे फिर से देखते हैं, मान लिया आपसे कहा जाए 612, इसका 16 सही दो बटा तीन परसेंट निकालना, ठीक है। तो अब कभी भी परसेंट निकालना है तो हमेशा हम लोग फ्रैक्शन में ही सॉल्व करेंगे। हमेशा किसमें सॉल्व करेंगे? फ्रैक्शन में ही। तो 612 तो ठीक है, का का मतलब गुणा हो गया, 16 दो बटे तीन परसेंट का मतलब वन बाई सिक्स, तो बस इसको 6 से काट दो। 6 से काटेंगे तो 6 एक कम 6, फिर जीरो बार ले जाएंगे, 6 दूनी 12, तो आंसर हमारा कितना आ गया, 102 आ गया, ठीक है। तो अगर हमें फ्रैक्शन याद है तो हमें क्वेश्चनों को सॉल्व करना हमेशा आसान हो जाएगा। एक दफे एक और चीज को देखते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि 250 का 10% निकालना है और प्लस 250 का ही 5% निकालना है, इन दोनों को हमें प्लस करना है। तो देखो 10% निकालना है लेकिन किसका, 250 का, तो 250 आपकी रेस्पेक्टिव वैल्यू है, और 5% निकालना है तो किसका, 250 का। तो इन दोनों में रेस्पेक्टिव वैल्यू सेम है, 250 250। अगर रेस्पेक्टिव वैल्यू सेम हो तो परसेंट आपस में प्लस माइनस कर सकते हैं, प्लस हो तो प्लस करें, माइनस हो तो माइनस कर लें, लेकिन परसेंट को तभी प्लस माइनस हम डायरेक्ट कर सकते हैं जब रेस्पेक्टिव वैल्यू सेम हो। तो इसमें 10% 5% जोड़ सकते हैं, तो रेस्पेक्टिव वैल्यू तो वही हो गई 250, और इसको जोड़ लें तो 10 और 5 15%। तो इन दोनों का टोटल करेंगे तो ये हो जाएगा 250 का 15%। चाहे उधर से मान निकालो चाहे इधर से मान निकालो, वैल्यू सेम आएंगी, ठीक है। जैसे मैं आपको देता हूं, ठीक है, मान लिया दिया 40 का 10%, फिर यहां हमने दिया 40 का 20% और कहा प्लस करो, तो यहां दोनों में 10% किसका है तो 40 का, 20% किसका है तो 40 का, तो रेस्पेक्टिव वैल्यू क्या है, सेम है। तो अगर रेस्पेक्टिव वैल्यू सेम है तो परसेंट जोड़ लेंगे, 20% ये 10% ये, ठीक, तो हो गया रेस्पेक्टिव में 40, तो 40 का टोटल क्या है परसेंट, 30%, ये सेम है। जैसे यहां 40 का 10% निकालोगे तो 4 आएगा, 40 का 20% निकालोगे तो 8 आएगा, और 8 और 4 जोड़ ले तो 12 आया। यहां पर 40 का 30% निकालो तो भी 12 आया। तो कहने का मतलब यह है कि इस रूल को ध्यान में रखना है, बड़े क्वेश्चनों में कारगर हो जाए। इसी का एक रिवर्स रूल समझ लेते हैं। रिवर्स रूल क्या है? इसका रिवर्स रूल यह है कि अगर कहा जाए कि 70 का 20% और प्लस 30 का 20%, ठीक, तो यहाँ पर रेस्पेक्टिव वैल्यू तो बदल गई, यहाँ 70 है वहाँ 30 है, लेकिन दोनों के Percentage क्या है, सेम। तो अगर Percentage वैल्यू सेम हो तो हम रेस्पेक्टिव वैल्यू को आपस में प्लस माइनस कर सकते हैं, लेकिन कभी भी दोनों को प्लस माइनस ना करना कि रेस्पेक्टिव वैल्यू भी जोड़ लो और Percentage भी जोड़ लो, दोनों कभी प्लस माइनस नहीं होंगे, एक प्लस होगा एक वैसे रहेगा। जैसे इन दोनों में अगर Percentage सेम है तो रेस्पेक्टिव वैल्यू को प्लस कर लो, और अगर रेस्पेक्टिव वैल्यू सेम हो तो Percentage को प्लस कर लो, जो भी सेम हो, ठीक है। अगर Percentage सेम है तो क्या प्लस करेंगे, रेस्पेक्टिविटी को। तो 70 और 30 जोड़ें तो कितना हो गया, 100, और 100 का भी क्या परसेंट, ये नहीं जोड़े 20%, और 100 का 20% वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा, 20। यहां देखें 70 का 20% निकालोगे तो 14 आएगा, और 30 का 20% निकालोगे तो 6 आएगा, और 14 और 6 जोड़ोगे तो 20 आ जाएगा। ठीक, तो इस रूल का इस्तेमाल, ठीक, दोनों रिवर्स हैं। एक है कि जब रेस्पेक्टिव वैल्यू सेम तो परसेंट जोड़ लो, जब परसेंट सेम तो रेस्पेक्टिविटी को हम लोग जोड़ लो। तो इस तरीके के रूल्स का इस्तेमाल हम लोग क्वेश्चनों के बीच-बीच में करेंगे, जहाँ कहीं हमें कॉम्प्लिकेशन दिखेगा वहाँ पर हम सारे रूल का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, चलिए ठीक है, इसके आगे बढ़ते हैं। ठीक है, Percentage में ही नेक्स्ट चीज समझते हैं कि क्या है। देखिए, अगर आपकी Percentage की कोई वैल्यू है 33 1/3%, तो इसकी वैल्यू फ्रैक्शन में 1/3 होती है। ठीक है, अगर हमसे फ्रैक्शन में 2/3 की वैल्यू बदलनी हो कि 1/3 को तो परसेंट में ये कहते हैं, 2/3 को क्या कहेंगे, तो 1/3 मालूम है, अगर 2/3 निकालना है तो इसमें केवल 2 से इंटू करें, तो 2 का इंटू इसमें करेंगे 33 में और 2 का इंटू ऊपर, तो 2 का 33 में इंटू करो तो 66, 2 का 1 में इंटू करो तो 2 और बटे में वही, तो 2/3 का मतलब हो गया 66 सही 2/3 परसेंट। फिर से देखते हैं, जैसे 1/7 है, 1/7 का मतलब होता है 14 2/7%।
अब अगर कहीं लिखा है थ्री बाई सेवन और कहा जाए थ्री बाई सेवन को परसेंट में बदलो, तो वन बाई सेवन की ये वैल्यू है, तो अगर थ्री बाई सेवन है तो इसमें थ्री से इंटू, तो अगर थ्री का इंटू चौदह में होगा, थ्री का इंटू दो में होगा, तो तीन का चौदह तिया बयालीस और तीन का दो में करें तो छह और बटे में कितना हो गया सात। तो थ्री बाई सेवन को हमने बदल दिया forty two six by seven percent. ऐसे ही अगर लिखा है वन बाई नाइन, तो वन बाई नाइन को कहते हैं eleven one by nine percent. अब अगर कोई कहे कि फोर बाई नाइन को परसेंट में बदलो, तो हम इसमें फोर से इंटू कर लें, तो इसमें चार से इंटू कर लेंगे तो हो जाएगा forty four, four upon nine percent हो जाएगा। ठीक, तो इस तरीके से किसी भी फ्रैक्शन को परसेंट में बदलना और परसेंट को फ्रैक्शन में बदलना, ये सबसे बेसिक बातें हैं जो आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। ऑन कर दीजिए, चैट नहीं दिख रहा। चलिए ठीक है, अब इसी सिलसिले को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। अभी हम लोगों ने फ्रैक्शन और परसेंट के बारे में जो चीजें पढ़ी उसी से संबंधित एक क्वेश्चन है। जैसे क्वेश्चन है कि पांच चालीस का कितना परसेंट है, five is what percent of forty. तो पांच जो है वो चालीस का कितना परसेंट है। तो कभी भी अगर परसेंट लिखा है तो परसेंट का हमेशा मतलब होगा कंपेयर करना, तुलना करना। ठीक, तो अगर प्रतिशत है तो तुलना करनी है। तो पहले आप भाषा में ये सीखें कि किसकी तुलना करनी है और किससे। तो यहां लिखा है जो पांच है वो किसका, चालीस का, तो तुलना चालीस से करनी है। तो चालीस से तुलना करनी है तो चालीस हो गया रेस्पेक्टिव और वो नीचे रहेगा। पांच की तुलना करनी है तो पांच हो गया ऊपर। अब पांच को कंपेयर करना है फोर्टी से, तो ये हो गया कंपेरिजन का फ्रैक्शन। इसको काट लें तो आ गया एक बटे आठ। ठीक, तो फ्रैक्शनल वैल्यू क्या हो गई, वन बाई एट। अब अगर आपको याद है तो वन बाई एट को परसेंट में हम क्या कहते हैं, साढ़े बारह परसेंट। अगर नहीं याद है तो किसी भी फ्रैक्शन में इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा। अगर याद है तो जो टेबल मैंने अभी लिखाई उसका इस्तेमाल करके लिखेंगे। फिर से एक क्वेश्चन देखते हैं। अगर ये क्वेश्चन हो कि एक बटे दो, ठीक, अस्सी का कितना परसेंट है, ठीक है, तो एक बटे दो अस्सी का कितना परसेंट है? तो एक बटे दो को कंपेयर करना है और किससे कंपेयर करना है? तो अस्सी से। तो जिससे कंपेयर करना है उसमें अस्सी का मतलब हो गया कि अस्सी बटे एक, ठीक। तो यहां बटे वाला एक तो ऊपर जाएगा और अस्सी कहां जाएगा? नीचे जाएगा। तो एक का एक में गुणा करेंगे तो एक, और अस्सी का दो में गुणा करेंगे तो एक सौ साठ। तो एक बटे दो को कंपेयर किससे कर दिया? अस्सी से। लेकिन ये कंपेरिजन का फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन में इंटू हंड्रेड कर दें, अब ये परसेंट हो गया। यहां देखिए जीरो जीरो कट जाएगा, दो से काट दे दो अठे सोलह और दो से काट दे दो पंचे दस, तो आ गया पांच बटे आठ परसेंट। चाहो तो ऐसे लिखो, या अगर डिवाइड करना है तो पॉइंट में बदल लो। पॉइंट लगाएंगे तो हो जाएगा पचास, आठ छंग अड़तालीस बचा दो, आठ दूनी सोलह बचा चार, आठ पंचे चालीस, तो point six two five percent, या फिर ऐसा भी लिख सकते हैं फाइव बाई एट परसेंट। ठीक है, एक और सवाल से देखते हैं। अगर हमने लिखा है ए बी सी डी, चार लोग हैं, ठीक है, चार लोगों में से ए की वैल्यू है अस्सी, बी की वैल्यू है सौ, सी की वैल्यू है सत्तर, डी की वैल्यू है एक सौ बीस। ए बी सी और डी की वैल्यू रुपए में दी गई है अस्सी रुपए, सौ रुपए, सत्तर रुपए, एक सौ बीस रुपए। ठीक है, अब यहां से हम लोग Percentage का कंपैरिजन अच्छे से सीख सकते हैं। मैंने ये कहा कि अगर सौ से तुलना हो तो सौ से तुलना की भाषा ही परसेंट है। तो जैसे मैं आपसे ये कहूं, मैं आपसे ये कहूं कि बताइए सी जो है वो बी का कितना परसेंट है। क्वेश्चन है सी बी का कितना परसेंट है। तो अब पहले लैंग्वेज देखें, सी जो है वो बी का, तो अगर परसेंट है तो देखें किसको कंपेयर करा रहा है और किससे। तो कहना जो सी है वो किसका, बी का, तो तुलना किससे है, बी से, और जिस बी से तुलना है वो बी कितना है, सौ है, और सौ से तुलना की भाषा अपने आप में परसेंट है, उसे बदलने की जरूरत नहीं है। तो सी कितना है, सत्तर, तो सी सत्तर रुपया भी है और सी सत्तर परसेंट भी है, लेकिन किसके रेस्पेक्ट में, बी के रेस्पेक्ट में। तो बी के रेस्पेक्ट में सी कितना है, तो सत्तर परसेंट, तो सी की वैल्यू भी सत्तर रुपए है, और लेकिन बी के रेस्पेक्ट में कहें तो ये सत्तर रुपया भी है और ये सत्तर परसेंट भी है। लेकिन ये परसेंट जब भी आता है तो हमेशा यह भी देखना है कि किससे तुलना है। तो सी सत्तर परसेंट है लेकिन किसका, बी का, किसी और का नहीं। ठीक, अगर मैं, अगर मैं इसी सवाल में आपसे ये कहूं ठीक है, देखिएगा अगर मैं ये कहूं कि डी जो है वो बी का कितना परसेंट है, तो फिर से बी से तुलना है मतलब 100 से तुलना है, तो 100 से अगर कंपैरिजन है तो परसेंट में बदलना नहीं है, 100 से कंपैरिजन की भाषा ही परसेंट है, उसी को प्रतिशत कहते हैं, क्यों बदलना। तो डी 120 रुपया भी है और डी 120 परसेंट भी है, लेकिन डी 120 परसेंट किसके रेस्पेक्ट में है, सिर्फ बी के रेस्पेक्ट में। ठीक है, सी 70 परसेंट है लेकिन किसके रेस्पेक्ट में, बी के रेस्पेक्ट में। अगर कहें ए बी का कै परसेंट है, तो ए 80 रुपया भी है और ए 80 परसेंट भी है, लेकिन किसके रेस्पेक्ट में, बी के रेस्पेक्ट में। अब जरा ध्यान दें, ए जो है वो बी के रेस्पेक्ट में 80 परसेंट है, लेकिन मैं अगर आपसे ये कहूं कि ए डी का कितना परसेंट है, ऐसा कहूं ए डी का कितना परसेंट है, तो यहां देखो ए डी का कितना परसेंट है मतलब डी से कंपैरिजन है तो डी नीचे, और ए को कंपेयर करना है तो ए ऊपर, तो ये कंपैरिजन का फ्रैक्शन बन गया। तो ए को कंपेयर करना है और डी से, तो ए कितना है 80 है और डी कितना है 120 है, तो ये कंपैरिजन का अभी क्या बना है, फ्रैक्शन। अब इस फ्रैक्शन में इंटू हंड्रेड करें तो ये परसेंट होगा। इसको अगर फ्रैक्शन को काटें तो 40 दूना 120, 40 तिहाई 120, 40 दूना 80, 40 तिहाई 120, तो फ्रैक्शन में कितना आ गया 2/3। अभी ये कंपैरिजन का फ्रैक्शन है, ए डी का कितना है 2/3। अब अगर इसे परसेंट में बदलना है तो इंटू हंड्रेड करो, क्योंकि इसमें तो तुलना 3 से है, कोई 100 से तो है नहीं। तो अभी अगर इसे परसेंट में बदलना है तो कैसे इंटू करें, 100 से, या फिर या फिर टेबल का इस्तेमाल करें। 1/3 को कहते हैं तैंतीस एक बटे तीन परसेंट, तो 2/3 को हम क्या कहेंगे, इसमें 2 से गुणा कर दो, तो 33 में 2 से गुणा करो छाछठ, ऊपर 2 से गुणा करो दो बटे में तीन, तो 2/3 को हम डायरेक्ट कह सकते हैं कि 2/3 का मतलब है छाछठ सही दो बटे तीन परसेंट। ठीक है, फिर से देखते हैं, A B C D, A है हमारा 80, बी है हमारा 100, सी है हमारा 70, डी है हमारा 120। अब अगर एक क्वेश्चन लिखा हो, क्वेश्चन ये है कि ए कामा डी से कितने परसेंट कम है, A is what percent less than D. तो पिछले सवाल में हमने कहा था कि ए डी का कितना परसेंट है, इस बार कहा है ए डी से कितने परसेंट कम है। ए जो है वो डी से कितना कम है उसको परसेंट में बदलना, माने कमी को परसेंट में बदलना। और ए किससे, डी से, तो तुलना तो डी से है, तो जिससे तुलना है वो तो नीचे रहेगा डी 120। अब किस चीज की तुलना है, ए जो है वो डी से कितना कम है, कमी को कंपेयर करना। तो ए कितना है 80, डी कितना है 120, तो ए जो है वो डी से कम कितना है 40। तो ए को कंपेयर नहीं करना है, 80 को कंपेयर नहीं करना है, ए कितना कम है, तो 80 जो है वो 120 से कितना कम है 40। तो कमी को परसेंट में बदलना है, तो ए कितना कम है 40, और किससे कम है 120 से। तो फ्रैक्शन हो गया 40 बटे 120। अगर इसको हम काटें तो 40 एक कम 40, 40 तिया 120। तो ए डी से कितना कम है 1/3, और 1/3 को परसेंट में हम क्या कहते हैं तैंतीस एक बटा तीन परसेंट। क्लियर हुई बात? ठीक है, कोई डाउट हो तो साथ साथ ठीक है मैसेज पर भेजते रहें। जितने भी लोगों को कोई डाउट हो अपनी हर बात पूछें, ठीक है, बिल्कुल भी जल्दी नहीं है, कोई इधर उधर की बात नहीं करनी है, बस पढ़ना है, ठीक है। तो जहां भी आपको लगे कि कोई बात कंफ्यूज कर रहे हैं आप मैसेज करते रहें। एक बार नहीं देख पाऊंगा तो दूसरी बार देखूंगा, दूसरी बार नहीं देख पाऊंगा तीसरी बार देखूंगा, ठीक है। जैसे देखेंगे वैसे आपका सवाल ले लेंगे। चलिए ठीक, फिर से हम लोग देखते हैं। ए था 80, बी है 100, सी है 70, डी है 120। ठीक, अब अगर ये कहा जाए कि बताइए, क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि डी कामा ए से कितने परसेंट अधिक है, D is what percent more than A. ठीक है, डी किससे, ए से, तो भाई तुलना तो ए से है, तो अगर ए से तुलना है तो नीचे ए रहेगा यानी 80। और किस चीज की तुलना है कि जो डी है वो कितना ज्यादा है, जो डी है वो कितना अधिक है, डी ए से कितने परसेंट अधिक है, यानी डी को कंपेयर नहीं करना, डी कितना अधिक है, अधिकता यानी एक्सेस को कंपेयर करना है। तो ए है 80 और डी है 120, तो डी कितना अधिक है 40, तो 40 को कंपेयर करना है और 80 से, तो ये कंपैरिजन का बन गया फ्रैक्शन। ये क्या बन गया फ्रैक्शन। तो काट देंगे तो आ जाएगा 1/2, और 1/2 का मतलब कितना हुआ 50%।
ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग? कोई तरीके का कोई कंफ्यूजन हो तो बोले, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप बराबर मैसेज भेजते रहें। चलिए एक और बात लेते हैं नए सिरे से। नए सिरे से मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं। क्वेश्चन है कि रवि का वेट, वेट मतलब भार, रवि का वेट पूजा के वेट का दो बटे पांच है। रवि का वेट पूजा के वेट का दो बटे पांच है, तो पूजा का वेट रवि से कितने परसेंट अधिक है? यह है पूरा क्वेश्चन देख लें। रवि का वेट पूजा के वेट का दो बटा पांच है, तो पूजा का वेट रवि से कितने परसेंट अधिक है? तो देखिए, जैसे ही कोई क्वेश्चन में लैंग्वेज आए, किसी भी क्वेश्चन की भाषा अगर फ्रैक्शन में लिखी है तो तुरंत फ्रैक्शन का मतलब होता है कि तुलना। तो दो बटे पांच का मतलब है कि दो को कंपेयर किया गया और किससे? पांच से। दो बटे पांच का मतलब दो की तुलना की गई और किससे की गई? पांच से। तो आप भाषा पढ़ें कि लैंग्वेज में किसकी तुलना किससे है। रवि का वेट पूजा के वेट का, मतलब रवि वाले वेट को कंपेयर किया है किससे? पूजा से। तो इसका मतलब है रवि वाला वेट ऊपर रहेगा और पूजा वाला वेट नीचे रहेगा। रवि का वेट पूजा के वेट का कितना था? दो बटे पांच, ये इसका मतलब है। तो दो बटे पांच को तुरंत अगर ये फ्रैक्शन है तो फ्रैक्शन का मतलब भी तुलना है, ठीक। तो दो को कंपेयर किया गया और पांच से, और भाषा में रवि को कंपेयर किया गया और पूजा से, तो इसका मतलब जो रवि है वो दो रेशियो है और जो पूजा है वो पांच रेशियो। तो हमको दोनों की वैल्यू मिल गई। रवि हमको मिल गया दो रेशियो और पूजा हमको मिल गई पांच रेशियो। अब जब रवि और पूजा के रेशियो मिल गए तो हम कोई भी काम Percentage में कर सकते हैं, क्योंकि Percentage भी तो तुलना है। अब आप सवाल में देखें कि किसको कंपेयर करना है और किससे करना है। तो लिखा है कि पूजा का वेट रवि से कितने परसेंट अधिक है। पूजा का वेट किससे? रवि से। तो जो पूछा है तो उसमें रवि से तुलना है, तो अगर रवि से तुलना है तो नीचे रवि रहेगा, और रवि कितना है? दो, तो नीचे दो हो गया। अब सवाल है कि पूजा रवि से कितने परसेंट अधिक है, तो रवि से तुलना करनी है लेकिन पूजा को नहीं करना है। पूजा कितने परसेंट अधिक है, तो रवि है दो, पूजा है पांच, तो पूजा रवि से कितना अधिक है? तीन। तो अधिकता को कंपेयर करना है, मतलब तीन को कंपेयर करना और किससे? दो से। तो ये कंपैरिजन तो हो गया, लेकिन अगर दो से तुलना है तो ये प्रतिशत नहीं है, फ्रैक्शन है। तो ये कंपैरिजन का फ्रैक्शन है। किसी भी फ्रैक्शन में अगर इंटू हंड्रेड कर दें तो वो क्या बन जाएगा? परसेंट बन जाएगा। तो दो से हम इस सौ को काटें तो कितना आया? पचास। पचास का तीन में गुणा करें तो कितना हो गया? डेढ़ सौ परसेंट। ठीक है, इसी क्वेश्चन में, इसी सवाल में, ठीक है, आपसे दोबारा से पूछा जा सकता है। देखिए वही क्वेश्चन जो आपने लिखा था, ठीक, क्या लिखा था कि रवि का वेट पूजा के वेट का दो बटे पांच है। तो इसी में मैंने पूछा, ठीक है, तो पूजा, पूजा का वेट रवि के वेट का कितना परसेंट है। अब सवाल फिर बदल गया, फिर से केवल मैं आपको लैंग्वेज सिखा रहा हूं कि percentage का मतलब क्या है, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग percentage के कैलकुलेशन करेंगे, फिर कॉन्सेप्ट से शुरुआत हो जाएगी। तो लैंग्वेज में क्या है देखते हैं। पहले लिखा है रवि का वेट पूजा के वेट का दो बटे पांच, तो रवि वाले को कंपेयर किया हो पूजा से, तो यहां दो को कंपेयर किया हो पांच से, तो यहां तुलना पूजा से है तो पूजा हो गई पांच रेशियो, ठीक, और रवि हो गया दो रेशियो। तो ये तो निकाल लिया यहां से। अगर कहीं भी फ्रैक्शन है तो फ्रैक्शन का मतलब तुलना ही होगा। तो देख लो किसकी तुलना और किससे, तो दो की तुलना पांच से, और भाषा में रवि की तुलना पूजा से, तो पूजा से तुलना है तो पूजा पांच, रवि की तुलना है तो रवि दो। अब लैंग्वेज में आओ, जो पूछा है, क्या पूछा है, पूजा का वेट रवि के वेट का कितना परसेंट है। तो जो पूजा का वेट है वो किसका, रवि वाले वेट से, तो रवि से तुलना करनी है तो नीचे रवि रहेगा दो, और पूजा वाले वेट को ही कंपेयर करना, कम ज्यादा नहीं कहा। तो पूजा का वेट कितना, पांच, तो पांच को कंपेयर करना है और किससे, दो से, तो ये कंपैरिजन का फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन में इंटू हंड्रेड कर दो, हो गया परसेंट।
तो दो से सौ को काट दें तो पचास, पचास का पांच में गुणा कर दें तो कितना आ गया, ढाई सौ परसेंट। ठीक है, ऐसा कभी भी, कभी भी कोई फ्रैक्शन आए तो तुरंत फ्रैक्शन का मतलब समझ लेना कि उसका मतलब भी तुलना है, तो किसकी तुलना और किससे, इतना पहले खोज लो, उसके बाद फिर जैसा सवाल ने कहा हो वैसा हमें करते चले जाना है। ठीक है, एक और चीज देखते हैं, एक स्टार बना के एक पॉइंट आपको लिखना है। ठीक है, कोई भी संख्या, कोई भी संख्या स्वयं का सौ परसेंट होती है। ठीक, जैसे मान लो है सत्तर लिखा है, तो अगर सत्तर का आप सौ परसेंट निकालेंगे तो सत्तर का अगर सौ परसेंट निकालेंगे, ठीक है, तो ये सत्तर ही आएगा। करके देख लो, सत्तर गुणा सौ और परसेंट हटेगा तो बटा सौ, सौ से सौ कट गया, तो सत्तर का सौ परसेंट क्या आया, सत्तर आया। तो किसी भी संख्या का अगर सौ परसेंट निकालेंगे तो वो संख्या स्वयं ही होगी, यानी कोई भी संख्या स्वयं का हमेशा कितना है, सौ परसेंट। अगर, अगर मैं आपसे कहूं, ठीक, कि अस्सी का सौ परसेंट, तो अस्सी का सौ परसेंट क्या होगा, अस्सी ही होगा। ठीक है, इसी तरीके से, इसी तरीके से अगर कहा जाए सौ का बीस परसेंट, तो एक ही बात है, का का मतलब इंटू, चाहे तुम कहो सौ का बीस परसेंट और चाहे तुम कहो बीस का सौ परसेंट, दोनों एक ही बात है। तो सौ, सौ का जितना भी परसेंट निकालोगे वही आएगा। ठीक है, तो हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट क्या आएगा, ट्वेंटी। हंड्रेड का ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव। हंड्रेड का थर्टी फाइव परसेंट क्या आएगा, थर्टी फाइव। सौ का जितना भी परसेंट निकालेंगे उतना ही आएगा। अब एक तीसरा रूल इसमें देखें क्या है। ठीक, तीसरा रूल क्या है, जैसे आपसे कोई कहे पचास का चौबीस परसेंट, ऐसे लिखा है पचास का चौबीस परसेंट, तो रूल समझना, का का मतलब है इंटू पचास गुणा चौबीस और गुणे में ही परसेंट भी, तो चाहे कहो पचास का चौबीस परसेंट, चाहे इसको पलट के लिखो चौबीस का पचास परसेंट, एक ही बात है दोनों, लेकिन अंतर क्या आया, पचास परसेंट का मतलब होता है आधा, तो यहां चौबीस का आधा यानी कितना आ जाएगा, एक बटे दो। फट से आंसर आ गया, फट से आंसर आ गया। ठीक है, अगर आपसे कोई कहे चौसठ का, चौसठ का नहीं, अगर आपसे कहा जाए पचास का सिक्सटी फोर परसेंट, ठीक है, तो आप चाहें तो बदल लें। फिफ्टी का सिक्सटी फोर परसेंट कहा जाए तो पलट लेंगे इसको, कहेंगे चौसठ का पचास परसेंट। तो पचास परसेंट तुरंत जानते हो कि आधा, तो बस चौसठ का आधा कर लो, कितना हो गया बत्तीस। चौबीस का पचास परसेंट ये बारह आएगा, ठीक है। पचास का चौसठ परसेंट यानी चौसठ का पचास परसेंट, ये एक ही चीज है। इस मेथड का इस्तेमाल हम लोग बहुत करेंगे, ठीक है। जब डीआई के सवाल आते हैं तो डीआई के क्वेश्चनों में प्रायः ये उल्टा लिखते हैं, अगर उसको आप सीधा कर लें तो फटाफट आप डीआई के क्वेश्चन लगा सकते हैं। तो मेथड है, कॉन्सेप्ट है, छोटे-छोटे उदाहरणों से आप कॉन्सेप्ट को समझते चलें कि हम लोग क्या-क्या छोटी-छोटी बातें हैं जिनका यूज क्वेश्चनों में कर सकते हैं और उनके इस्तेमाल से हम अपने क्वेश्चनों को छोटा बनाते हैं, ठीक। तो Percentage का ये मैंने आपको मेथड बताया, ठीक, कि आगे पीछे चेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पूछ रहे हैं सर यूपीपी की टेस्ट सीरीज कब से स्टार्ट करेंगे? तो भाई अभी तो वेट करना पड़ेगा क्योंकि अभी काम बहुत है, हम लोग दिन भर यहाँ पर क्लास ले रहे हैं, ठीक है। और इसीलिए मैंने एक क्लास लाइव डाल दी है कि इस लाइव क्लास में मैं लगातार सात से आठ पढ़ाता रहूंगा। जितने लोगों को आप लोगों को पढ़ना हो सारे लोग रेगुलर होके पढ़ें और अपनी हर बात पूछें। बहुत आराम से इस चैप्टर को मैं लेके चलूंगा, ठीक। एक तरफ से आपको मैं रिकॉर्डेड वीडियो दे रहा हूं, रिकॉर्डेड वीडियो में कोई फालतू बातचीत नहीं है, तो किसी भी चीज को आप ज्यादा आराम से ज्यादा सुविधा से देख सकते हैं और कम समय में रिकॉर्डेड वीडियो में ज्यादा मटेरियल होता है। लाइव क्लास में क्या है कि आपकी सारी प्रॉब्लम आ जाती है कि जो आप पूछना चाहें, इसलिए ठीक है इस चैप्टर को मैंने शुरुआत से लाइव किया है कि चैप्टर अच्छा है, थोड़ा कठिन भी है, तो बहुत आराम से पढ़ना है, कोई जल्दबाजी नहीं, एब्सेंट ना हो और अपनी हर बात पूछे रहें, मुझे भी कोई जल्दी नहीं, चाहे हम दस दिन में खत्म करें चाहे पंद्रह दिन में, इसको इधर से मैं पूरा लेके चलूंगा और उधर जो आपके रिकॉर्डेड वीडियो हैं, ठीक है, वो आपके पास लगातार पहुंचते रहेंगे। हाँ नवीन, ठीक है, ये जो जितनी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं अब ये रेगुलर हैं, ये चलती रहेंगी, इसमें नॉन स्टॉप है, बंद नहीं होगी। कोई किसी दिन समस्या हो जाए तो बात अलग है, वरना क्लास आपकी रेगुलर रहेंगी।
अतुल पूछते हैं ऑफलाइन कब से चलेंगी, तो अतुल जी जब से योगी जी कहेंगे तब से चलेगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, Percentage में अगर मेरे पास लिखा है यक्स, तो यक्स को हम लोग लिख सकते हैं हंड्रेड परसेंट एक्स। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि जैसे लिखा है वाई, तो वाई का मतलब है वन वाई, यही तो मतलब हुआ। और वन को परसेंट में सौ कहते हैं तो हम इसको कहेंगे हंड्रेड परसेंट वाई। अगर कहीं लिखा है जेड, तो चाहे आप जेड लिखो और चाहे जेड को आप कहते हो hundred percent Z. Hundred percent Z का मतलब जेड का सौ परसेंट। कोई भी संख्या अपने आप का सदैव सौ परसेंट होती है। तो अगर कोई भी संख्या कही जाएगी तो ध्यान रखना है वो संख्या स्वयं का सदैव कै परसेंट है, सौ परसेंट है। जैसे एक क्वेश्चन ये आता है कि कोई एक संख्या है, ठीक, और किसी संख्या में चालीस जोड़ा गया और संख्या में चालीस जोड़ने पर संख्या स्वयं का एक सौ बीस परसेंट हो गई। किसी संख्या में चालीस जोड़ने पर संख्या स्वयं का कितना हो गई, एक सौ बीस परसेंट हो गई। तो जो एक्चुअल संख्या है, ठीक, उस एक्चुअल संख्या को हम परसेंट में क्या मानेंगे, सौ मान लेते हैं। और जो संख्या है, ठीक, वो स्वयं का सौ परसेंट है तो सौ परसेंट हो गई। कह रहे संख्या में अगर चालीस जोड़ दो, अगर संख्या में चालीस जोड़ दो तो संख्या स्वयं का एक सौ बीस परसेंट हो गई। तो संख्या स्वयं कितनी थी, हमेशा सौ परसेंट, हो कितनी गई, एक सौ बीस परसेंट। तो हमारी संख्या परसेंट में कितना बढ़ी, बीस परसेंट, और हमारी संख्या वैल्यू में कितनी बढ़ी, चालीस। तो हमारी संख्या वैल्यू में बढ़ी चालीस और हमारी संख्या परसेंट में बढ़ी बीस। तो हमेशा वैल्यू को ऊपर रखेंगे और परसेंट को नीचे। इसको हम कहते हैं कि ये वन परसेंट की वैल्यू है। हमेशा ध्यान रखना, जिस चीज की वैल्यू ऊपर लिखेंगे उसी चीज का परसेंट नीचे। जैसे वैल्यू में कितनी वृद्धि हुई चालीस और परसेंट में कितनी वृद्धि हुई बीस। तो वैल्यू में बढ़ा चालीस और वही चीज परसेंट में कितनी बढ़ी बीस। तो जिसकी वैल्यू ऊपर लिखेंगे उसी का परसेंट नीचे लिखेंगे। तो ये वन परसेंट की वैल्यू हो गई। अब अगर कहे संख्या कितनी है तो संख्या तो सौ परसेंट है। तो जब ये वन परसेंट की वैल्यू निकल आए तो जितने परसेंट की वैल्यू निकालनी हो उससे इंटू कर दो। तो ये वन परसेंट की वैल्यू है, हमें सौ परसेंट की निकालनी है तो इंटू क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट। अब यहां परसेंट परसेंट कट जाएगा, बीस दूना चालीस और सौ गुणे दो दो सौ। तो यानी हमारी संख्या कितनी आ गई, दो सौ आ गई। ठीक है, फिर से देखते हैं। अब देखते हैं किसी संख्या, किसी संख्या में 96 जोड़ने पर संख्या स्वयं का 112% हो जाती है। संख्या में 96 जोड़ा तो संख्या स्वयं का, स्वयं का 112%, तो स्वयं वो संख्या क्या है? 100%। स्वयं का मतलब संख्या का, तो संख्या से तुलना, तो संख्या क्या लेंगे? 100%। फिर संख्या हो कितनी गई? 112%, तो संख्या बढ़ कितनी गई? तो 12%, और संख्या वैल्यू में कितनी बढ़ी? 96, तो वैल्यू ऊपर परसेंट नीचे। अब ये 1% की वैल्यू है। अब अगर आपसे कोई पूछे कि भैया संख्या से 50% अधिक की वैल्यू बताओ, माने संख्या ना बताओ, संख्या से 50% अधिक की वैल्यू, तो संख्या तो 100 है, 100 से 50% अधिक करें तो क्या हो गया? 150 हो गया। तो आप संख्या से 50% अधिक यानी 150% की वैल्यू चाहिए, तो ये 1% की वैल्यू हो गई। अब अगर 150% की वैल्यू निकालनी है तो 150% से इंटू कर दो, खत्म बात। परसेंट परसेंट कट जाएगा, बारह अट्ठे छियानवे, डेढ़ सौ का 8 में गुणा कर दो तो जीरो जो लास्ट में है वो तो जीरो लिखे रहो, 15 का 8 में गुणा करें तो 15 अट्ठे कितना हो गया? 120। तो हमारा आंसर कितना आ गया? 1200। 800 नहीं आएगा, ठीक है। 800 तो तब आएगा जब 100% निकालनी हो, संख्या का ही मान निकालना हो। तो कभी कहता है संख्या निकालो, कभी कहता है संख्या का 50% अधिक वाला मान निकालो, ठीक, कभी कुछ और कह सकता है, ठीक है। इसी सवाल में अगर वो ये कहता कि इस संख्या का 40% निकालिए, तो ये संख्या ना निकालो, संख्या का 40%, तो 100 का 40% 40 है तो हुआ। तो अगर वो कहता कि संख्या का 40% निकालो तो हम लोग क्या करते, संख्या यहां वैल्यू में कितनी बढ़ी थी? 96, और संख्या परसेंट में कितनी बढ़ी थी? 12, तो ये 1% की वैल्यू हो गई थी। अब अगर संख्या का 40% चाहिए तो अगर ये निकालना है तो इससे इंटू कर दो, तो इसमें इंटू क्या करेंगे? 40%, परसेंट परसेंट कट जाएंगे, वैल्यू में आंसर आ जाएगा बारह अट्ठे छियानवे, आठ और चालीस का गुणा कर दो, आठ चौक बत्तीस, तो कितना आ गया? 320 आ गया, ठीक है। ऐसे किसी भी तरीके से आप लोगों से ये क्वेश्चन घुमा फिरा करके पूछे जाते हैं, ठीक। तो हम लोगों को हरदम ध्यान रखना है कि अगर परसेंट आए तो परसेंट का हमेशा एक ही मतलब होगा कि कंपैरिजन करना है। तो जैसे ही प्रतिशत या फ्रैक्शन की भाषा हो तो परसेंट या फ्रैक्शन की भाषा में सबसे पहले ये पता करो कि किसको कंपेयर किया और किससे।
जिससे कंपेयर करेंगे वो नीचे होगा और जिससे कंपेयर करेंगे उसे कहते हैं रेस्पेक्टिव वैल्यू। तो फ्रैक्शन में जो नीचे लिखा हो वही रेस्पेक्टिव है, और रेस्पेक्टिव वैल्यू को ही प्रतिशत में क्या लेते हैं, हमेशा 100 लेते हैं। जिस पर हम परसेंट निकालते हैं, जैसे 80 का 20%, तो 80 का अगर परसेंट निकाल रहे हैं तो 80 को ही वहां क्या कहेंगे, रेस्पेक्टिव वैल्यू। ठीक, जहां से हम शुरू करते हैं, जहां से हम चलते हैं, जो हमारी इनिशियल वैल्यू है उसी को कहते हैं रेस्पेक्टिव, या जो फ्रैक्शन में नीचे हो वो रेस्पेक्टिव, या जिससे तुलना हो वो रेस्पेक्टिव, और रेस्पेक्टिविटी को ही परसेंट में हम क्या मानते हैं, 100 मानते हैं। इतनी बात बस आपको ध्यान में रखनी है, तो आप लोगों के पास परसेंट का बेसिक आर्डर है। अब तुम्हारे लिए होमवर्क क्या है? तुम्हारे लिए होमवर्क ये है जो सबसे मैंने शुरुआत में आपको पढ़ाया, जो सबसे स्टार्टिंग में हमने आप लोगों को पढ़ाया, वही आप लोगों के लिए होमवर्क है। ये देखिए, यही आपके होमवर्क है कि आपको ये Percentage की जो टेबल है इसका सीरियल आर्डर रखना है, ठीक है, कि किस परसेंट के नीचे कौन है और किस परसेंट के ऊपर कौन है। इसके साथ साथ आपको ये याद करना है कि किस परसेंट की फ्रैक्शनल वैल्यू क्या है। अगर ये दो बातें आपने याद कर ली तो अगली वाली क्लास में हम लोग पहला कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे Percentage का टेबल। तो टेबल वाले कॉन्सेप्ट में हम बहुत सारे सवाल आपको दिखाएंगे कि इसी टेबल से आप कैसे उन सवालों को ओरल कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी, सारी बातें समझ में आई होंगी। आप अपने कमेंट मुझे भेजते रहें, ठीक है, जो कुछ भी अच्छा लगे कम अच्छा लगे सब भेजें, क्योंकि जो आप कहेंगे मैं उतनी और मेहनत करूंगा, ठीक है। इस समय समय की कमी नहीं है, बस ये है कि बहुत सारे वीडियोस बनाता हूं, इस वजह से पूरा दिन चला जाता है, और उसमें एक घंटे की क्लास मैंने लाइव लगाई कि इसी बहाने आप लोगों से कुछ मुलाकात होगी, बातचीत करने का मौका मिलेगा और आपके क्वेश्चन, आपकी प्रॉब्लम भी मैं जान पाऊंगा कि क्या आपको समस्याएं आ रही हैं। तो अगर कुछ भी अपनी तरफ से कहना हो तो आप लोग कह दें, मैं आपकी बातों का रिस्पांस दे दूं। तो आज की क्लास में इतना ही, ठीक है। अगली क्लास में कल फिर मिलेंगे ठीक सात बजे। सब लोग तैयार रहें, एकदम नहा धो के रेडी रहिएगा। सात बजे हम लोग रेगुलर मिलेंगे। इसी तरीके से Percentage की क्लास आगे चलेगी। जो आप प्रॉब्लम बताओगे वो मैं अलग से पढ़ाऊंगा। इसी तरीके से रिकॉर्डेड वीडियो में भी घबराएं ना, घबराएं ना, जितना रिकॉर्डेड वीडियो आ रहा सब में डाउट क्लास हम अलग से लेंगे, ठीक है, सबके लिए अलग से लेंगे, ठीक है। लेकिन थोड़ा पेशेंस रखो, दो चार दिन मुझे भी मौका दो, क्योंकि हम लोगों को भी बहुत काम करना पड़ रहा है। एक वीडियो बनाने में दो से तीन घंटा लग जाता है, ठीक है। तो निश्चिंत रहें, प्रेशर मुक्त रहें, हम लोग अच्छा पढ़ेंगे। इसी उम्मीद के साथ आप लोगों से विदा लेता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.